Welcome to new lesson. आज का जो लेसन है हमारा, this is the last lesson of your landing page course. इस कोर्स में 20 लेसन्स थे टोटल एंड uh, आज लेसन नंबर 28 है। सो, आज के वीडियो में मैं आपको एक अगेन uh, रिकैप दूंगा कि आपने क्या-क्या चीजें सीखी हैं, प्लस आगे आपको कैसे करना है चीजों को, उसके बारे में भी मैं आपको गाइड करूंगा। ठीक है जी, सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले तो हमने सीखा था कि लैंडिंग पेज होता क्या है, राइट। आपने डिफरेंट टाइप्स के landing pages uh, मैंने आपको रिव्यू कराए थे, uh, जो कंपनीज अभी landing pages रन हो रहे हैं मार्केट में लाइव, जिन पे एड्स चल रही हैं, हमने वो landing pages भी देखे थे। प्लस मैंने आपको कुछ अपने landing pages दिखाए थे जो अभी मैं यूज कर रहा हूं। उसमें से एक लैंडिंग पेज है जो ऑलमोस्ट अभी 35 से 40 लाख से ऊपर का बिजनेस वो कर चुका है अकेला, एक सिंगल लैंडिंग पेज। सो वो क्या स्ट्रक्चर है लैंडिंग पेज का, वो मैंने आपको समझाया। देन मैंने आपको कुछ टेम्पलेट्स दिए थे, राइट, टेम्पलेट्स दिए थे आपको मैंने landing pages के ऊपर, जो कि आप सिंपल देखो और रेप्लिकेट कर लो आप अपने बिजनेस के लिए। देन हमने समझा था कितने टाइप के फनल्स होते हैं और कैसे कैसे वो फनल आप यूज कर सकते हो। देन हमने लैंडिंग पेज बनाना सीखा था वर्डप्रेस के अंदर विद एलिमेंटर, ठीक है, विद एलिमेंटर हमने landing pages बनाना सीखे थे। देन मैंने आपको एक स्वाइप फाइल दी थी जो कि आप यूज कर सकते हो अपने landing pages, अपने एड्स की कॉपी लिखने के लिए। प्लस हमने बात की थी कि आपको कैसे प्रैक्टिस करनी है, आपको landing pages देखने हैं, उनका स्क्रीनशॉट लेना है और आपको उनसे प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो ये सब चीजें हमने सीखी थी। देन आपने सीखा था कि गूगल एड्स के लिए जो लैंडिंग पेज बनाए उसके लिए आपको क्या अलग से ध्यान देना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपने सीखी हुई हैं और अगर आपने जो भी चीजें सीखी हैं, अगर आप उन्हें इंप्लीमेंट करोगे तो I am sure कि आप काफी अच्छे कन्वर्जन रेट्स अचीव कर सकते हो, काफी अच्छे landing pages बिल्ड कर सकते हो। मैं यहां पे आपको एक राय देना चाहूंगा कि जितने भी जो भी आपने सीखा है, पहले आप उसे एज इट इज इंप्लीमेंट करो। जो आपने सीखा है अभी landing pages के बारे में, इसके अंदर कोई टिंकरिंग मत करो, इसके अंदर कोई चेंजेस मत करो। एक बार आप चीजों को पहले इंप्लीमेंट करो, देन आप देखो कि क्या इंप्रूव किया जा सकता है। आपने जो भी इस कोर्स में सीखा है उसको मैंने इंप्लीमेंट कर रहा हूं बहुत दिन से, लाखों रुपए लगा के टेस्ट किया है मैंने उसको।
तो आप उन चीजों को पहले एज इट इज इंप्लीमेंट करो, देन उन्हें इंप्रूव करने की कोशिश करो, ठीक है। अभी आप उनमें चेंजेस करने की कोशिश मत करना, आप अपने फॉर्मूलेज उसमें मत लगाना, उन्हें आप एज इट इज यूज करो, राइट। अब बात है कि अब आगे क्या करना है आपको। अब आगे आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है landing pages में या किसी और चीज में कोई प्रॉब्लम आती है तो कैसे होगा। तो देखो, आप लोगों के पास मेरी टीम का सपोर्ट नंबर होगा, है ना। आपको कोई प्रॉब्लम हो आप उस सपोर्ट नंबर पे कॉल कर सकते हो। प्लस मैं एक, अ, नई चीज हम स्टार्ट कर रहे हैं विच इज चैट सपोर्ट। हम चैट सपोर्ट स्टार्ट कर रहे हैं, हमारी वेबसाइट पे चैट सपोर्ट स्टार्ट होने वाला है, एक दो दिन में स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, आप हमारी वेबसाइट पे जाओ और आपको नीचे चैट का ऑप्शन दिखेगा, आप उसे क्लिक करो और मेरी टीम के साथ बात करो और जो भी आपको प्रॉब्लम है वो मेरी टीम तुरंत आपको हेल्प करेगी, राइट। और ये चैट आप कर सकते हो 9:30 ए एम से 6 पी एम तक, मंडे टू सैटरडे, ठीक है। तो ये चैट सपोर्ट स्टार्ट होगा और ये कोर्स खत्म हो गया है, इसके बावजूद आपको चैट सपोर्ट और फोन सपोर्ट सब मिलता रहेगा। ये कोर्स जो है बड़ा यूनिक कोर्सेज हैं, आप में से ज्यादातर लोगों ने मेरा फेसबुक का भी कोर्स खरीदा होगा। तो ये कोर्स बड़े यूनिक है, हम बड़े कम पैसे चार्ज कर रहे हैं, बट जो वैल्यू हम प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक्सेप्शनल वैल्यू है, वो कई ज्यादा गुना है जो कि आप पैसे दे रहे हो। फोन सपोर्ट लाइफ टाइम है आपको, आप कभी भी फोन करिए, मेरी टीम से बात करिए, आप वो आपको हेल्प करेंगे। आप कभी भी चैट कर सकते हो, आपको अपना ईमेल एड्रेस और फोन नंबर बताना होगा जिससे आपने कोर्स खरीदा है और हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, ठीक है जी। So that's it. I hope कि, uh, ये 20 लेसन्स से आपने काफी चीजें सीखी हैं एंड आई होप कि आप इन चीजों को इंप्लीमेंट करोगे। अगेन अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आपको, you can get, uh, back to my team या आप चैट भी कर सकते हो मेरी टीम के साथ, ठीक है जी। Thank you so much for investing in the course. Thank you so much.